करन की आँखों में आए आसू शमीता और ते जस्वी के बीच हुआ जबरदस्त जगड़ा सिंबा और उमर के बीच हुई फिजिकल फाइट प्रतीक परभड की अपसाना खान वेल दोस्तों क्या है पूरी अपडेट चलिए हम आपको बताते हैं दोस्तों आने वाले एपिसो की बात करें तो अपकमिंग अपिसोड में आप देखने वाले हैं कि करन जो है वो काफी जादा इमोशनल हो जाते हैं और फिर फूट फूट कर रोने लगते हैं दरसल ते जस्वी की वज़स से वो इमोशनल नहीं होते वज़ा ये होती है कि उन्हें अपनी बेहन की याद है जिसके बात करन अपनी बेहन को याद करके काफिस जादा भावग हो जाते हैं और फिर उनकी आखों से आंसू छलक पड़ते हैं वहीं दूसरी तरफ हम आपको बता दे कि शमीता और तेजस्वी के बीच में जबरदस्त वाली फाइट होती है दरसल ये फाइट इसलिए ह क्योंकि शमीता जो है वह तेजस्वी का रास खोलेती है रिकर्डिंग रूम में जाकर और तेजस्वी को कैप्टैंसी की दावेदारी से बाहर करदेती है जो कि आपको बता दे दोस्तों की टास्क के दौरां सिम्बा और उमर के बीच भी हाता पाई हो जाती है नरसल होता ये है कि गुस्से में आकर सिंबा जो है वो उमर को स्विमिंग पूल में धका दे देते हैं और उसके बाद जो है फिर उमर रियाज गुस्से से बौकला जाते हैं और बदली की आग में जल जाते हैं फिर उमर रियाज जो है वो अपना गुस्सा निकालते में नजर आते हैं और सिंबा के साथ हाता पाई पर उतर जाते हैं। फिलाल हम आपको बता दे कि आनवाले एपिसोर में आप ये भी देखने वाले हैं कि ट्यास के दोरान गलती से प्रतिक अपसाना खान को टच कर देते हैं, जिसके बाद अपसाना जो है काफे ज़ादा भढ़ जाती है प्रतीक पर और वो कहती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई तुमने मुझे टच कैसे किया जबकि प्रतीक अपनी सफाई देते वे कहते है कि मैंने जान बुच कर टच नहीं किया गलती से हो गया आप मुझे माफ कर दीजे और इसे बीच अपसाना और प्रतीक की बीच जम कर लड़ाई होती है जहापर जय जो है वो अपसाना का सपोर्ट करते वे नजर आते हैं और प प्रतीक